दर्शों को ब्रेक के बाद आपका स्वागत है अब हम लोग जो चर्चा करने वाले हैं साकोली विदान सबाक शेत्र की साकोली विदान सबाक शेत्र वैसे तो देखा जाए यहां कॉंग्रेस का गढ़ हुआ करता था लेकिन पिछले चुनाओं में 2014 के चुनाव में यहां भारतिय जंता पर्टी के सीट आई है और भारतिय जंता पर्टी के जो बड़ा खाशिवार करके विदाएद का करते अब उनके टिकेट काटकर भारतिय जनता पारिटी ने या अपने एक करीबी जो की मान्य मुख्यमंत्री जो है अमारे राज्यके इनके जो करीबी कहे जाते हैं उन्हें परिने फुके को इन्हों ने वो टिकेट दिया हुआ है अब इसमें हम आपको बता दे कि हाली में जो उसे चर्चा करकर भीड को कैसे इखटा करना है यहां कुछ बाते यहां के जो परीने फुके हैं जो उम्मीदवार हैं उन्होंने कुछ मिटिंगे ली थी उस मिटिंग में का एक वीडियो वायरल हुआ था उसी वीडियो के बारे में आपको भी बता रहे हैं जैसा कि आप राजबन होकर इनोंने क्या कहा देखते हैं एक तरफ केंद्र के जो नितिनगड करी है सड़क हाक्सो को लेकर काफी गंबीर और चिंतित थे उन्होंने हाली में एक केंद्र सरकार की गाइड़लैन जारी की है सड़क परिवन के नियमों के बारे में आप वहाँन कैसे चलान अगर आप मोटर साइकल चलाते हैं तो आपको हेलमेट पहनना आनिवारी है आपके मोटर साइकल पर अगर कोई बैठा हुआ है पीछे की सीट पर उसे भी हेलमेट पहनना है अगर आप हेलमेट पहन के नहीं जाते तो आपको लगबग पहले 500 रुपए का जुर्माना होता था अब आपको 5000 रुपए का जुर्माना होता है ठीक इसी प्रकार वहां चलाते समय अगर आप फूर विल चला रहे हैं तो आपको स्रीड विल बांदना निवारी होगा उसके बाद आपको गाड़ी के सारे कागजात जो है RC, PUC और उसका इंशुरंस वगरे यह सारे कागजात आ नहीं है RC बूक नहीं है उसके बाद आपके बास ड्राइविंग लाइसन नहीं है उसके बाद आपके पास प्यूसी नहीं है उसके बाद आपके बास गाड़ी का इंशुरंस नहीं है और आपने हेलमेट नहीं पहना है तो ऐसी स्थिती में आपके उपर 29,500 रुपए का परकार को देने पड़ेंगे ऐसी स्तिती के बावजूद यहां के जो परिनेफु के जो भारतिय जनता पार्टी के साकुली विदान सभाक्षेत्र के उम्मिद्वार है उन्होंने अपने ही कार्य करताओं को मिटिंग में कहा है कि आप यह जो मोदी की सभा हो रही है इस सभा म में राज्य में मंत्री भी है और गोंदिया भंडारा जिले के यह गाइडेन मिनिस्टर भी है क्या इन्हें यह कहना लाजमी लगता है देखिये कैसा कि इन्होंने क्या कहा था आपने अपने राजमी लगता है इस सभा में जोने क्वारा जोला जोला हो बहुत वरुन यह जोला हो रहा है और विदान परिश्द का चुनाव भी लड़ा हुआ है। गोंदिया बंडारा विदान परिश्द का चुनाव वहां की जो जिला परिशद है और बंडारा की जिला परिशद है वहांके उम्मीद्वार जो वहां के जो चून के आएवे उम्मिद्वार होते हैं वो इन्हें ओट करते हैं साती साथ नगर पंचायत के जितने भी उम्मिद्वार जो सदस्य होते हैं वो भी इन्हें ओट करते हैं ठीक इसी प्रकार पंचाय समिती जो होती है उसका जो सभापती होता है वो ने ओट करता है याने ये सारे ओट जो होते हैं काफी कम मात्रा में होते हैं दोनों जीलों में लगबक 300-400 ओट होते हैं और ये 400-300 ओट लेकर यह विदान परिशत के मिंबर बन जाते हैं तो इस पूरे मामले में एक हमारे पास वीडियो आया हुआ है, जिस वीडियो में यह जो दो लोग आपको दिख रहे हैं, यह दोनों लोग भारतिय जनता पार्टी के पदा दिखा रही हैं, इसमें से एक जो विजय कागते करके हैं, यहां मोर्गाव अरजुनी नगर पंचा के तालू का अध्यक्ष भी है, देखें इन्होंने क्या कहा है, अचली आपको बताता हूँ, पंदरा लाग किसी को दिए है, पहली बात, पंदरा लाग का आखला टोटल जुटा है, पंदरा लाग के वैसा है, अरे त्या आपना कंता इलेक्षन, एमेंसी चे एलेक्षन ने दद्दस लाग सबको दिए, पंदरा लाग ने दिया, उने दद्दस लाग सबको दिए, आपको बताता है, पिचल घवा परनी किने, सबको परिज़ जी रहे, वो उनके पक्स रहे, इस पूरे वीडियो की जब आप देखते हैं, तो आपको यह बताएंगे कि किस तरीके से विदान परिशत के चुनाओं के जो ओट होते हैं, वो कैसे खरीदे जाते हैं, जैसा आपने अभी देखा है कि यह जो पूरे मामले में इन दोनों ने जो अपना बयान दिया हुआ है, लगबग विदान परिशत के जब चुनाओं हुए, तब उस दोरान जो मतदाता थे, जो इनको जो चुनाओं में जिता कर लाने वाले थे और जो विदान परिशत में इनको बेजने वाले थे, उन्हें इन्होंने परिनेफ हुगे ने 10-10 लाक रुपे दी है, ऐसा हम नहीं कहे रहे है, इनी के पदादिकारी कहे रहे, यह जो उमाकांद हें यहां मैं आपको ब पहे चुके हैं राज्यके, उनका यह करीबी वेक्ति कहा जाता है, और देखिए एक करीबी वेक्ति ही किस तरीके से बताते हैं कि हमने ओट कैसे खरीदे हैं, क्या ऐसे वेक्ति को, ऐसे उम्मिदवार को, अभी विधान सभा के जो चुनाओ हो रहे हैं, जो जनता उन्हें चाहेगी फिलाल वक्तों चला एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखेंगे भंडारा जीले के तुमसर विदान सबाक्षेतर के जो कारे मोरे यह राष्टवाधी कॉंग्रेस के प्रत्यक्षी है और इनकी क्या स्थिती है आज इनको क्या-क्या राष्टवाधी के टिक झाल झाल